नमस्कार, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Poshan Tracker में जो है किस तरह से जो है लाभार्थी Delete करेंगे, यानी कि हटाएंगे कैसे। यानी कि बहुत सारा आंगनबाड़ी सेविका का comment आ रही है कि हमें जो है Poshan Tracker में जो है किस तरह से जो है लाभार्थी को Delete करेंगे। Delete करने के लिए आप लोग को क्या करनी होगी कि यहाँ पे जो है डिपार्टमेंट यूजर आईडी और पासवर्ड होती है, ये एल एस मैम यानी कि जो है सुपरवाइजर मैम ही जो है इसको लॉगिन कर सकते हैं। उनको बोल के आप लोग लॉगिन करवा के आप लोग Delete करवा सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार का आप लोग को गलती हो जाती है लाभार्थी रजिस्ट्रेशन करते समय, तो जैसे कि देखिए आप लोग यहाँ पे जो है देख रहे होंगे कि ईमेल एड्रेस है, उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड होती है, ये कैप्चर होती है और यहाँ से आप लोग लॉगिन करेंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को लॉगिन खुल के आ जाएगी। आने के बाद Delete करने के लिए क्या करना होता है, सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिए कि इसी में सभी आप लोग को, जैसे कि आप लोग Poshan Tracker में जो भी काम करते हैं तो इस तरह से जो है जितना सेक्टर है, सेक्टर बना के आई होगी वो पूरा सेक्टर का आप लोग को इस जो है आईडी में दिया गया है। सबसे पहले Delete करने के लिए क्या करना होगा कि यहाँ पे मास्टर लिस्ट में आनी होगी। मास्टर लिस्ट में आने के बाद आप लोग देखेंगे ए डब्ल्यू सी इन्फा है, ठीक है, यूजर्स है, बेनिफिशरी है, तो हम लोग कहाँ आएंगे, बेनिफिशरी में, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बेनिफिशरी में क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज खुलेगी। खुलने के बाद यहाँ पे देखेंगे स्टेट चूज करनी है, जो स्टेट से होंगे ये स्टेट चूज करनी है। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे प्रोजेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है सेक्टर है, उसके बाद ए डब्ल्यू सी है, उसके बाद यहाँ पे जो है बेनिफिशरी है, यानी कि कौन कौन सा लाभार्थी को आप लोग Delete करना चाहते हैं। Children है थ्री ईयर से सिक्स ईयर या सिक्स मंथ से थ्री ईयर, जीरो मंथ से सिक्स ईयर या Lactating mother, वोमेंस, इस तरह से जो है आप लोग को दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो एक्टिव इनएक्टिव का बारे में दिया गया है, तो हमको इसको छोड़ देना है, यहाँ से हम लोग सर्च करेंगे, ठीक है। यहाँ से आप लोग जैसे ही सर्च करेंगे, यहाँ से आप लोग जैसे ही सर्च करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को खुल के आ जाएगी। आने के बाद आप लोग देखेंगे कि इस तरह से जो है आप लोग को पेज खुल के आ गई। और आने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे आएंगे थोड़ा सा, तो आप लोग देखेंगे कि बहुत सारा आप लोग को इसी तरह से जो है Labharthi registration करके आया हुआ होगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे सबसे पहले नेम है तो ये अमृता कुमारी दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे मोबाइल नंबर है, मोबाइल मोबाइल स्टेटस यानी कि जो अन वेरीफाई है तो यहाँ पे अनवेरीफाई दिया जा रहा है। आधार है, यहाँ पे आधार दिखाया जा रहा है। आधार स्टेटस है तो यहाँ पे स्टेटस वेरीफाई दिखाया जा रहा है। यानी कि इस तरह से जो है आप लोग को जो भी जानकारी है इसमें पूरा पूरा दिया गया है। इसमें क्या करते हैं कि यहाँ पे आप लोग को क्या करना होता है कि जैसे कि यहाँ पे देखिए कि आप लोग को एक्शन दिया गया है, यानी कि जो है यहाँ पे स्टेटस जो है एक्टिव है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि अगर एक्शन एक्शन पे क्लिक करके आप लोग डीएक्टिवेट कर देते हैं तो ये लाभार्थी जो है आप लोग को हट जाएगी। जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे डीएक्टिवेट है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को नोटिफिकेशन आएगी। नोटिफिकेशन आने के बाद आप लोग जैसे ही यस करेंगे, यहाँ पे आप लोग जो है बताई जा रही है कि please provide this reason for deactivate, यानी कि आप लोग uh, क्यों डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। तो आप लोग यहाँ पे जो है किस काहे आप लोग जो है डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप लोग लिख के और डायरेक्ट यहाँ पे सबमिट मारेंगे तो ये लाभार्थी जो है आप लोग को रिमूव हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग को अगर Delete करना है या हटानी है तो इस तरह से जो है सबसे पहले आपने एल एस मैम यानी कि जो है सुपरवाइज़र मैम को जो है या आपके ऑफिस में जो भी डाटा ऑपरेटर होंगे उनसे बात करके आप लोग आसानी से जो है इस तरह से जो है रिमूव करवा सकते हैं। लेकिन आप लोग सोचेंगे कि हम खुद ब खुद हम लोग Delete करेंगे या हमको खुद ब खुद ये आईडी चाहिए, तो ये ऐसे नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से जो है घबराए नहीं, आप लोग डाटा ऑपरेटर या एल एस मैम से बात करके आप लोग रिमूव करवा सकते हैं। और ये जो है आईडी सिर्फ ऑफिशियल वर्क के लिए ही दिया गया है, ठीक है। जैसे कि आप लोग का comment आ रही थी इसीलिए हमने जो है वीडियो बनाया है। तो इस तरह का वीडियो था। बाद बाकी ये वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर comment कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि बहुत सारा आंगनबाड़ी सेविका का comment आ रही है कि हमें Delete कैसे करनी है। तो इस तरह से जो है वो जाने कि एलएस या सुपरवाइजर से जो है यानी कि हम लोग Delete करवा सकते हैं। तो thank you हमारे वीडियो में बनाने के लिए, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।